नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की हमारे इस वीडियो में। और आज की जो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की अपनी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ओयो रूम और Unmarried Couple के बारे में और जानेंगे पाँच सवालों के जवाब। और इन सवालों के अंदर आपके सभी जो क्वेश्चंस हैं ओयो रूम और कपल, जो Unmarried Couple होते हैं उससे रिलेटेड, वो सारे ही डिस्कस हो जाएंगे। इसके बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप काफ़ी पसंद करेंगे, और यदि आप वीडियो को पसंद करेंगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और Share करना। यदि आपको लगता है कि वीडियो Share करनी चाहिए तो आप वीडियो ज़रूर Share करना। और आइए शुरू करते हैं आज का अपने वीडियो और जानते हैं कौन से सवाल पाँच हैं जिनके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला सवाल है कि क्या कोई Unmarried Couple अपने लिए ओयो रूम बुक कर सकता है या नहीं, और यदि वो कर सकता है तो उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए। नंबर दो, क्या कोई Unmarried Couple एक साथ ओयो रूम में रह सकते हैं या नहीं। नंबर तीन, क्या एक Unmarried Couple का ओयो रूम में रुकना इलीगल है। नंबर चार, क्या उस Unmarried Couple को पुलिस अरेस्ट कर सकती है। और नंबर पाँच, अगर पुलिस आ जाए तो आपको क्या करना होगा। आज के अपने जो वीडियो है इन पांच क्वेश्चंस के ऊपर बेस होगी और जानेंगे इन पांचों सवालों के जवाब। और मुझे लगता है कि इससे बाहर आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा। यदि होगा तो आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं और जानते हैं इन पांचों सवालों के जवाब। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अपने पहले प्रश्न के बारे में कि क्या कोई Unmarried Couple जो है ओयो रूम बुक कर सकता है अपने लिए या नहीं। तो देखिए, यदि हम इसे कानूनी तौर पर समझें तो कोई भी कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए जो पार्टीज़ हैं उनकी उम्र 18 वर्ष या फिर उससे ऊपर होनी चाहिए। यदि उनकी उम्र 18 वर्ष से कम है तो वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। साथ ही साथ उनका साउंड माइंड होना बहुत ज़रूरी है, यानी कि दिमागी रूप से उनका स्वस्थ होना काफ़ी ज़रूरी है। और ये भी एक कॉन्ट्रैक्ट ही है आपके बीच ओयो और होटल वालों के बीच। उसके अलावा यदि हम ओयो की terms and conditions के बारे में बात करें तो उनका भी यही कहना है कि जो व्यक्ति होटल बुक कर रहा है उसकी उम्र 18 वर्ष या फिर उससे ऊपर होनी चाहिए। और यदि उस व्यक्ति की जो उम्र है वो 18 वर्ष से कम है तो वहाँ पर उस केस में उसके जो गार्जियन हैं या फिर जो लीगल गार्जियन हैं उनकी इन्वॉल्वमेंट वहाँ पर होनी चाहिए। ये जो है ये ओयो की terms and conditions है। आप चाहें तो इनको देख भी सकते हैं और आप ओयो का जो साइट है उसको खोल के वहाँ पर ये चीज़ें पढ़ भी सकते हैं। तो इन शॉर्ट हम ये समझ सकते हैं कि ओयो रूम की बुकिंग के लिए आपकी उम्र जो है वो कम से कम 18 वर्ष होनी चाहिए या फिर उससे ऊपर होनी चाहिए। यहाँ पर इस बात से कोई मतलब नहीं है कि आप लड़का हैं या फिर दो लड़के हैं, एक लड़की है, दो लड़की है, या फिर लड़का लड़की दोनों साथ में वहाँ पर जा रहे हैं, इस बात से कोई मतलब नहीं है। आपकी उम्र जो है 18 वर्ष या उससे प्लस होनी चाहिए। आप चाहे कपल हो चाहे Unmarried Couple हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यदि आपकी उम्र 18 वर्ष से ज़्यादा है और आप एक Unmarried Couple है तो आप डेफिनेटली 100% ओयो रूम बुक कर सकते हैं।
तो ये था आपके पहले प्रश्न का जवाब। इसके बाद हम आज का अपना दूसरा प्रश्न जो है वो देखते हैं और बात करते हैं अपने दूसरे प्रश्न के बारे में कि क्या कोई एक Unmarried Couple ओयो रूम में एक साथ रह सकते हैं या नहीं। तो देखिए, इसका जो जवाब है बिल्कुल सिंपल सा है कि यदि आपकी उम्र 18 वर्ष या उससे ज़्यादा है तो आप डेफिनेटली जो है ओयो रूम में रह सकते हैं एक साथ, चाहे आप एक दिन रहो, दो दिन रहो, या फिर आप मतलब जिस हिसाब से आपको रहना है उतने दिन आप रह सकते हैं। इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है और आपको डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब हम समझते हैं आज के अपने तीसरे प्रश्न को कि क्या एक Unmarried Couple का ओयो रूम में रुकना इलीगल है या नहीं। तो यहाँ भी वही बात लागू होती है उम्र वाली कि यदि आपकी उम्र 18 वर्ष से ऊपर है तो आप, और यदि आप कोई इलीगल एक्ट नहीं कर रहे हैं उस रूम के अंदर, यानी कि जो ऐसा कोई काम जो कानून के ख़िलाफ़ है वो आप नहीं कर रहे हैं उस रूम के अंदर, तो सिर्फ आपका रुकना जो है ओयो रूम के अंदर वो इलीगल नहीं है। आप रुक सकते हैं, जितना आपका मन चाहे उतने दिन आप वहाँ रुक सकते हैं। नंबर चार, क्या उस Unmarried Couple को जो है पुलिस अरेस्ट कर सकती है या नहीं? तो देखिए, यदि आप लोगों ने जो रूम बुक किया है वो सिर्फ एंजॉयमेंट पर्पज़ से किया है और आप एक Unmarried Couple हैं और आपकी उम्र जो है अठारह या फिर अठारह प्लस है, तो वहाँ पर आप बिल्कुल जा सकते हैं, रह सकते हैं। वहाँ पर आपको पुलिस जो है अरेस्ट नहीं कर सकती है, बशर्ते आपकी उम्र होनी चाहिए अठारह अठारह प्लस, या फिर आप वहाँ पर कोई इलीगल एक्ट ना कर रहे हों। इलीगल इन द सेंस यानी कि आप जो है ऐसा कोई काम ना कर रहे हो जो कि कानून के ख़िलाफ़ है। नंबर पाँच और सबसे आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट सवाल, कई बार ऐसा होता है कि एक ओयो रूम में एक Unmarried Couple रुका हुआ है और उनकी उम्र जो है अठारह या फिर अठारह प्लस है, फिर भी वहाँ पुलिस आ जाती है और उन्हें परेशान करती है, तो उस केस में आपको क्या करना है? तो देखिए, सबसे ज़रूरी और सबसे इम्पोर्टेंट बात, आप लोगों को उस केस में वहाँ पर डरना बिल्कुल नहीं है पुलिस से। आप लोग मेजर है यानी कि बालिग है और आप वहाँ पर कोई भी इलीगल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं। पुलिस जो है वहाँ पर आपसे कुछ सवाल पूछ सकती है, जैसे कि आपका नाम, आपकी उम्र, आपका एड्रेस, आपके पिता का नाम, ये सारा कुछ आपसे वहाँ पूछ सकती है। वो आपसे आपका आइडेंटिटी कार्ड यानी कि आधार कार्ड या फिर वोटर आईडी कार्ड कुछ भी मतलब कि देखने के लिए मांग सकते हैं। तो उस केस में आपको पुलिस के साथ पूरा कोऑपरेट करना है, उनको अपना आइडेंटिटी कार्ड दिखा देना है, उनसे सिर्फ यही बात बोलना है कि आप दोनों वहाँ पर अपनी, मतलब ये जो बोलना ज़रूरी भी नहीं है कि आप दोनों मर्ज़ी से हैं, आप उनको अपना आइडेंटिटी कार्ड दिखा दें और आप इसको सिर्फ यही कहना है कि सर हम दोनों बालिग हैं, दोनों अठारह प्लस हैं। वो कुछ नहीं करेंगे और वो कुछ कर भी नहीं सकते हैं। आपको सिर्फ इतना ही करना है, आपको उनके सभी सवालों का जवाब सही सही बता देना है और आपको उनसे डरना बिल्कुल नहीं है। वो कुछ नहीं कर सकते, उनके पास ऐसा कोई मतलब कानून नहीं है जो कोई अपनी मर्ज़ी से अठारह प्लस है और जा कहीं पर रहते हैं तो वो कुछ कर नहीं सकते हैं। ऐसा अपने इंडिया में कोई कानून नहीं है। यदि वो कुछ करते हैं, आपको डराते धमकाते हैं, तो उसके ख़िलाफ़ आप कंप्लेंट भी कर सकते हैं।
उस पुलिस वाले के खिलाफ आप कंप्लेंट भी कर सकते हैं। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी ओयो रूम और Unmarried Couple के बारे में, और मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो काफ़ी आपको अच्छी और पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है, आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, और यदि आपको लगता है कि वीडियो को Share करना चाहिए तो वीडियो को Share ज़रूर कीजिए।